हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास टेंथ की ज्योग्राफी का CHAPTER-1 स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है संसाधन एवं विकास। संसाधन एवं विकास चैप्टर से आपको कुछ याद आ रहा होगा कि हमने क्लास एट्थ में भी संसाधन एवं विकास को पढ़ा है, तो इसका जो है ब्रॉड फॉर्म अब हम देखेंगे। ठीक है, हमने उसमें कुछ बातें की थी संसाधन और विकास के बारे में, बेसिक चीज़ें, और आज हम उसका ब्रॉड फॉर्म पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ना, संसाधन एवं विकास है क्या। ठीक है, अब ये देखिए कि हमारे पर्यावरण में बहुत सारी वस्तुएं उपलब्ध हैं, ठीक है, जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करती हैं और जिसके बनाने के लिए तकनीक उपलब्ध है। आजकल बहुत सारी टेक्नोलॉजीज उपलब्ध है ना, जो आर्थिक रूप से समझ लीजिए संभाव्य या फिर सांस्कृतिक रूप से मान्य है। ठीक है, इसे कहा जाता है संसाधन। तो इसी के बारे में आज हम स्टडी करेंगे कि संसाधन क्या है, ठीक है, कौन-कौन से होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, इनका बचाव कैसे करना चाहिए, इनका उपयोग कैसे करना चाहिए, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों का हम स्टडी करेंगे। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे इसमें डेटाज हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे टर्म्स हैं जिनके आपको मतलब समझने को मिलेंगे इसमें, तो एग्जाम में सीधे-सीधे पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो इसीलिए बी कंसंट्रेट और समझने का प्रयास करेंगे हम लोग एक साथ मिलके संसाधन एवं विकास के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, प्रौद्योगिकी यानी कि जिसको बनाने के लिए कई सारी टेक्नोलॉजीज जो है वो उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य है, यानी कि संभाव्य है, ठीक है, और जो है सांस्कृतिक रूप से मान्य है, यह एक संसाधन है। और हमारे पर्यावरण में उपलब्ध वस्तुओं का जो है रूपांतरण प्रक्रिया प्रकृति, यानी कि आप देख लीजिए कि जो भी प्रकृति में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, जो भी प्रकृति में हमें चीज़ें प्रोवाइड होती हैं वो हम सीधे-सीधे वैसे तो यूज़ करते नहीं। अब जैसे देखिए वृक्ष है, ठीक है, वन है, तो वन की लकड़ियों का क्या हम ऐसे ही प्रयोग कर लेते हैं? कुछ तो लकड़ियों का प्रयोग करते हैं जलाने में, लेकिन उसके जो है ना रूपांतरण फॉर्म यानी कि मॉडिफाइड फॉर्म, उसी लकड़ी के मेज बन गए, ठीक है, उसी लकड़ी के चेयर बन गए, उसी लकड़ी के जो है बेड बन गए, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को हम प्रयोग करते हैं किसके माध्यम से? प्रौद्योगिकी और संस्थाओं के पारस्परिक क्रिया के माध्यम से, ठीक है। और मानव प्रौद्योगिकी द्वारा ना प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं। अब देखिए जो ह्यूमन है वो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं और अपने आर्थिक विकास की गति को तेज करने के लिए संस्थाओं का निर्माण करते हैं। अब आप जैसे कृषि को ही देख लीजिए, पहले कृषि कैसे होती थी, हल चलाया जाता, हल चलाकर खेत जोता जाता था, ठीक है, बीज कैसे बोए जाते थे। आज जो है, अ, बीज बोने की भी मशीनें आ गई हैं, थ्रेसरिंग के लिए थ्रेसर मशीन आ गई है, ठीक है। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज तो हैं जिसके द्वारा जो है उत्पादन बढ़ रहा है और आर्थिक विकास की गति भी बढ़ रही है। तो इसलिए जो है प्रौद्योगिकी द्वारा प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं मानव, ठीक है। और अब आप ये बताओ कि क्या आप भी अन्य बहुत से लोगों की तरह संसाधनों को प्राकृतिक उपहार समझते हैं? मैं तो बिल्कुल समझती हूँ। ये प्रकृति द्वारा दिया गया उपहार ही तो है जिसका संसाधन का हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और अगर हमें प्रकृति ये प्रोवाइड नहीं कराती तो क्या होता? देखिए क्या है ना कि प्रकृति तो दी है, ये मैं मानती हूँ, लेकिन पूरी तरीके से ऐसा कहा जाए ये भी नहीं है। देखिए संसाधन तो उपलब्ध है एज यूजुअल, ठीक है, ये तो प्रकृति का उपहार है ही है, लेकिन जब तक मानवीय क्रियाएं उसमें नहीं होंगी तो उस संसाधन की कोई वैल्यू तो रह नहीं जाएगी, ठीक है। जैसे भूमि है, पूंजी है, ये सारे जो संसाधन हैं, अगर मानवीय क्रियाओं द्वारा, तो देखिए ये जो संसाधन है ना, ये मानवीय क्रियाओं का परिणाम है, ठीक है। जैसे आप भूमि लेते हैं, पूंजी लेते हैं, जब तक इसमें मानवों, मानव का इन्वॉल्व, इन्वॉल्व नहीं होगा तो क्या होगा, नहीं होगी इसकी कोई यूज़, भूमि ऐसी ही रह जाएगी, पूंजी ऐसे ही धरी की धरी रह जाएगी। तो मानव जो है ना स्वयं संसाधनों का महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है। मानव संसाधन हमने देखा ही है क्लास एट में, और वे जो है ना पर्यावरण में पाए जाने वाले पदार्थों को संसाधनों में परिवर्तित करते हैं और उनका प्रयोग करते हैं, ठीक है। और संसाधनों के वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जाता है। अभी हम इसको देखेंगे, फिर हम इसके डिटेलिंग करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये आपको त्रिभुज दिख रहा होगा, ऊपर देखिए भौतिक पर्यावरण प्रकृति है, यहाँ प्रौद्योगिकी है और यहाँ संस्थाएं, और बीच में मानव। यानी कि समझ लीजिए मानव जो है प्रकृति में जो मौजूद भौतिक पर्यावरण के संसाधन है उनका यूज़ टेक्नोलॉजीज़ के माध्यम से करता है। इसके माध्यम से जो है संस्थाएं जो है चलती हैं, यानी कि हमारा आर्थिक विकास चलता है। तो क्या होता है, इन तीनों के मध्य जो है बहुत कड़ा संबंध है। अब देखिए संसाधनों को ना विभिन्न आधारों पर वर्गीकृत किया गया है। अभी सिर्फ हम वर्गीकरण देखेंगे, इसके पश्चात हम सारी चीज़ों की डिटेलिंग देखेंगे। एक भी चीज़ आपसे रह नहीं जाएगी कि आपको ये टर्म नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अभी सिर्फ हम इसका वर्गीकरण देख रहे हैं। तो सबसे पहला है उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन जो है वो जैव और अजैव, ठीक है, बायोटिक और नॉन बायोटिक। समाप्यता के आधार पर यानी कि समाप्त होने के आधार पर एक है नवीकरण योग्य और एक है अनवीकरण योग्य, ठीक है। तीसरा है स्वामित्व के आधार पर यानी कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, तो व्यक्तिगत और सामुदायिक। विकास के स्तर के आधार पर संभावी विकसित, ठीक है, ये है भंडार और संचित कोष, ठीक है। अभी हम एक जो है समझ लीजिए कि लाइन के द्वारा जो है हम वर्गीकरण करेंगे, जिससे आपको अधिक अच्छे से समझने में प्रयासरत रहेंगे। ये देखिए, हम एक चार्ट के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संसाधन संसाधन को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है प्राकृतिक और एक है मानवीय। तो सबसे पहले थोड़ा सा प्राकृतिक को देख लेते हैं। प्राकृतिक को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है नवीकरण योग्य और एक है अनवीकरण योग्य। सीधा सीधा सा फंडा ये है, नवीकरण योग्य जो कभी ना समाप्त होने वाले हैं, और अनवीकरण मतलब जिसका जो है नवीकरण नहीं किया जा सकता है, ठीक है, यानी कि जो एक दिन आके समाप्त हो जाने हैं, ठीक है, तो ये है अनवीकरण। नवीकरण भी जो है वो दो प्रकार के हैं, एक है सतत एवं प्रवाह, जैसे कि समझ लीजिए पवन और जल, और एक है जैव यानी कि प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव, ठीक है। और अनवीकरण स्रोत है जैसे देखिए पुनः चक्रीय जैसे कि धातु हो गए, और अचक्रीय जैसे कि जीवाश्म ईंधन हो गए। अब दूसरे पार्ट को भी देख लेते हैं, मानवीय। तो मानवीय भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, संरचनाएं एवं संस्थाएं, और दूसरा है मात्रा एवं गुणवत्ता। अब इन सारी चीज़ों की वन बाय वन हम डिटेलिंग देखते हैं। तो देखिए, अब हम बात करते हैं संसाधनों के प्रकार की। सबसे पहले हम देखेंगे उत्पत्ति के आधार पर जैव संसाधन और अजैव संसाधन है। सबसे पहले बात करते हैं जैव संसाधन आखिर है क्या, ठीक है। अब देखिए, इन संसाधनों की प्राप्ति ना जीव मंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त है। जैसे कि देखिए मनुष्य हो गया, सीधा सीधा फंडा है, जैव लिखा है ना, यानी कि इनमें जीवन व्याप्त है। अजैव यानी कि जिनमें जीवन व्याप्त नहीं है, यानी कि निर्जीव, ठीक है, और जैव यानी कि सजीव। तो देखिए ये कौन कौन से संसाधन है, मनुष्य हो गए, वनस्पति जात, प्राणी जात, मत्स्य जीवन, पशुधन, है ना। तो ये सारे जो हैं ये जैव संसाधन हैं। अब वहीं पे हम अजैव संसाधन की बात करें तो वे क्या है, वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने हैं, अजैव संसाधन है, ठीक है, यानी कि निर्जीव वस्तुओं से जो बने हैं, जैसे कि देखिए चट्टान हो गई और धातुएं हो गई, तो ये हो गया जैव अजैव। I hope आपको जैव अजैव अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं दूसरे बेसिस पे, यानी कि समाप्यता के आधार पर। यानी हमने ना नवीकरण और अनवीकरण को बहुत अच्छे से डिटेलिंग की है क्लास एट्थ में भी, और हम फिर से करने वाले हैं, तो क्या होगा, हमारा रिवीजन हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं नवीकरण योग्य संसाधन के बारे में। अब देखिए, वे संसाधन ना जो भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा नवीकृत या फिर समझ लीजिए कि पुनः उत्पन्न किए जा सकते हैं, ठीक है, इसे कहते हैं नवीकरण योग्य या फिर कह लीजिए पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कहा जाता है। अब जैसे देखिए सूर्य की ऊर्जा, सूर्य की ऊर्जा किसका, किसका कौन सा संसाधन है, ये नवीकरण संसाधन है जिसे पुनः उत्पन्न किया जा सकता है। सूर्य की ऊर्जा तो कभी समाप्त नहीं होने वाली है। पवन ऊर्जा, जल समाप्त नहीं हो सकता, वन, वन्य जीव। अब देखिए इन संसाधनों को ना हमेशा जो है प्रवाह संसाधनों में विभाजित किया जाता है, सतत या फिर कह लीजिए प्रवाह संसाधनों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। और क्या होता है ना कि ये जो संसाधन है ना, इनका भी बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। अब ये नहीं है कि ये संसाधन है तो हम जो है कभी भी बना सकते हैं तो इस बिना यूज़ के भी इसको यूज़ करते रहें, क्योंकि देखिए अगर जल भी उपलब्ध है तो पीने योग्य जल, मैंने आपको बताया था कि एक प्रतिशत जल बस पीने योग्य पानी है, बाकी सारा खारा वाटर है। अब वन एवं वन्य जीव बहुत ज़्यादा मात्रा में, मान लीजिए कि बहुत ज़्यादा मात्रा में वन और जो है वन्य जीवन को ह्रास करेंगे या फिर काटेंगे तो क्या होगा, वन्य जीवन समाप्त हो जाएगा। तो ये जो है ना, इसीलिए है तो बहुत अधिक मात्रा में, लेकिन जो है आप समझ लीजिए कि किसी अति सर्वता वर्जते, ये आपने सुना होगा, तो अति कभी नहीं करनी चाहिए किसी चीज़ की, ठीक है। अब बात करते हैं अनवीकरण योग्य संसाधन की। ये क्या होते हैं? ये ऐसे संसाधन है ना जो एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में होता है। अब आप मैं आपको मैं बता दूं कि जैसे आप जो है आ, कोयला, जीव जीवाश्म, ठीक है, इनके यूज़ करते हैं ना, तो इन्हें बनने में ना बहुत लाखों करोड़ों वर्ष लगे लग जाते हैं। और आ, अगर एक बार ये ख़त्म हुआ तो फिर तो तुरंत जल्दी बन नहीं पाएगा, लाखों करोड़ों वर्ष लग जाएंगे इन्हें बनने में। तो इसलिए कहा गया है इसे अनवीकरण, मतलब इसकी पुनः पूर्ति नहीं की जा सकती, ठीक है। और इसमें आता है खनिज और जीवाश्म ईंधन, इस प्रकार के संसाधनों के उदाहरण है। और इसके बनने में ना लाखों वर्ष लग जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये संसाधन जो है धातुएं पुनः चक्रीय हैं और कुछ संसाधन जैसे जीवाश्म ईंधन अचक्रीय है, वह एक बार प्रयोग के साथ ही खत्म हो जाती हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए आप लोग, है ना। एग्जाम में पूछा जाता है, उदाहरण देखिए, जैसे जीवाश्म ईंधन दे दिया गया उदाहरण, पूछा जाएगा कि ये नवीकरण स्रोत है कि अनवीकरण स्रोत है, ठीक है। तो आपको पता होनी चाहिए चीज़ें, है ना। अब देखिए, अब हम देखेंगे स्वामित्व के आधार पर, यानी कि जो मतलब क्या होती है ना कि कोई वस्तु या फिर कह लीजिए कोई संसाधन है ना जिसका स्वामी या मालिक होता है, तो एक तो होता है व्यक्तिगत संसाधन और एक है सामुदायिक संसाधन। तो अब देखिए पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं व्यक्तिगत संसाधन के बारे में, ठीक है। तो व्यक्तिगत संसाधन क्या है? संसाधन जो है ना ये निजी व्यक्ति के, ध्यान रखेंगे, जिन संसाधनों का स्वामित्व निजी व्यक्ति के हाथों में होता है। अब जैसे देखिए भूखंड हो गए, ठीक है, भूमि का कुछ हिस्सा हो गया, घर हो गए और अन्य जायदाद हो गए, तो ये इनका मालिक तो निजी व्यक्ति होता है ना, तो ये हो गए व्यक्तिगत संसाधन। अब आइए थोड़ा डिटेलिंग भी कर लें। संसाधन निजी व्यक्तियों के स्वामित्व में भी होते हैं और बहुत से किसानों के पास सरकार द्वारा आवंटित भूमि होती है, ठीक है। अब आप सभी को जो है पता होगा कि आपके माँ बाप के पास बहुत सारी ऐसी ज़मीनें हैं जिनका स्वामित्व आपके माँ बाप का है बस, ठीक है, और तो किसी का है नहीं ना, जिसके बदले वे सरकार को लगान चुकाते हैं। और गाँव में ना बहुत से लोग भूमि के स्वामी होते हैं और बहुत से लोग भूमिहीन होते हैं जिनके पास कोई भी भूमि नहीं होती है।
तो शहरों में ना लोग भूखंड, घरों और जायदाद के मालिक होते हैं, ठीक है। बाग, चारागाह, तालाब, कुओं का जल आदि संसाधनों के निजी स्वामित्व के कुछ उदाहरण हैं, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अपने परिवार से जो है संसाधनों की सूची तैयार करिए। तो बिल्कुल है, ये भूखंड हो गए, ठीक है, कुछ घर के मालिक होते हैं, कुछ ये मान लीजिए कि कुछ कोई तालाब है उसके मालिक हैं, कुएं का मालिक होते हैं, ठीक है। तो ये जो है ना, ये जो है निज स्वामित्व यानी कि व्यक्तिगत संसाधन है, ठीक है। अब दूसरा है सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन। अब ये कैसे संसाधन है? देखिए, जिन संसाधनों का सम, जो है स्वामित्व ना समुदाय के सभी सदस्यों को उपलब्ध होता है, यानी कि जैसे हो गया सार्वजनिक पार्क हो गए, ठीक है, और क्या हो गया, पिकनिक स्थल हो गया, खेल के मैदान हो गए, वहाँ पे किसी एक का तो अधिकार होता नहीं है ना, वहाँ पे विभिन्न सोसाइटी के लोग के बच्चे जाते हैं, किसी को भी जाने का अधिकार है। तो ये क्या है, ये सामुदायिक सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन है। तो देखिए, ये संसाधन समुदाय के सभी सदस्यों को उपलब्ध होते हैं। गांव की शामिलात भूमि यानी कि चारण भूमि, शमशान भूमि, तालाब, ये सारे जो है शामिलात भूमि कहलाते हैं। और नगरीय क्षेत्रों के सार्वजनिक पार्क, पिकनिक स्थल और खेल के मैदान वहाँ रहने वाले सभी लोगों के लिए उपलब्ध हैं। I hope आपको सामुदायिक और जो है व्यक्तिगत संसाधन समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब अगली बात करते हैं। देखिए, राष्ट्रीय संसाधन ये क्या है? देखिए, तकनीकी तौर पर ना देश में पाए जाने वाले सारे संसाधन राष्ट्रीय हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि देश में पाए जाने वाले सारे जो संसाधन हो हैं ना, वे राष्ट्रीय संसाधन हैं, ठीक है। और देश की सरकार को कानूनी अधिकार है कि वह व्यक्तिगत संसाधनों को भी आम जनता के हित में अधिग्रहित कर सकता है। अब जैसे हमने व्यक्तिगत संसाधन की बात की ना, तो सरकार चाहे तो उसे सामुदायिक जो है स्वामित्व वाले संसाधन में जो है परिवर्तित कर सकती है, अधिग्रहित कर सकती है। तो आपने देखा होगा है ना कि सड़कें, नहरें, रेल लाइनें व्यक्तिगत स्वामित्व वाले खेतों में बनी हुई हैं, ठीक है। आप देखते होंगे कि जब रेलवे लाइनें वगैरह बनती हैं, सड़कें बनती हैं, नहरें बनती हैं, तो बहुत सारे ना निजी स्वामित्व वाले लोगों के भी जो है कह लीजिए कि घर या फिर ज़मीन या फिर खेत जो है उसके अंडर में आ जाते हैं। तो सरकार जो है उसके बदले कुछ रकम चुकाती है और उसे जो है वो सामुदायिक के लिए यानी कि सार्वजनिक यूज़ के लिए जो है बनाती है, ठीक है। तो शहरी विकास प्राधिकरणों में जो है सरकार ने भूमि अधिग्रहण का अधिकार दिया हुआ है। अब ये भूमि अधिग्रहण आता है तो थोड़ा सा हम भूमि अधिग्रहण के बारे में देखिए, हमें ना स्मार्ट स्टडी करती करनी है, ठीक है। यानी कि हमें जो है इसका मतलब भी समझना है और इस पे क्या बिल आया है ये भी चीज़ हम समझने का प्रयास करेंगे, तभी ये स्मार्ट स्टडी होगी, ठीक है। हमें रटने की विद्या पे बल नहीं देना है, हमें सारी चीज़ों को समझ के चलना है, करंट डेटा को लेके चलना है, ठीक है। तो मैं आपको बताती हूँ, भूमि अधिग्रहण बिल लाया गया है सरकार द्वारा और ये पारित भी हो चुका है। इसमें क्या क्या प्रोविज़न है मैं आपको बताती हूँ।
तो देखिए, अगर मैं बात करूँ ना भूमि अधिग्रहण की, तो ये जो है भारत में 2013 में, ध्यान रखेंगे 2013 में कानून पास होने तक भूमि अधिग्रहण के काम मुख्यतः समझ लीजिए अठारह सौ चौरानवे में बने कानून के दायरे में होता था। लेकिन मनमोहन सरकार ने मोटे तौर पर उनके तीन जो है प्रावधानों में बदलाव किया। सबसे जो है बात करूं मैं अगर भूमि अधिग्रहण की सूरत में, समाज पर इसके असर, लोगों की सहमति और मुआवजे से संबंधित है। अब देखिए क्या था ना कि मोदी सरकार ने एक अध्यादेश लाया यूपीए के भूमि अधिग्रहण कानून के जो है बदलाव करते हुए, लेकिन ये जो है बदलाव खटक रहे हैं, ठीक है। अन्ना हजारे ने तो आंदोलन कर दिया। अब ये देखते हैं कि इस बिल की क्या-क्या बारीकियां हैं। सबसे पहले बात कि समाज पर असर वाले प्रावधान को खत्म किया गया, यानी कि सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट की मदद से ये बात सामने आ सकती है कि जो है भूमि लिए जाने से वहाँ के समाज पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि भूमि अधिग्रहण का असर सिर्फ बड़े किसानों या जमीन मालिकों पर नहीं होता है, छोटे किसानों और मजदूरों पर भी होता है जो उनके खेतों में काम करते हैं, जो वर्षों से उस ज़मीन पे काम कर रहे होते हैं, और यदि ज़मीन ले ली गई तो वे क्या करेंगे, कहाँ रहेंगे, ये सारी चीज़ों की दिक्कतें आ रही थी, ठीक है। अब ये भी देखते हैं उसमें कि ज़मीन बंजर है या फिर उपजाऊ, ठीक है, ये फ़र्क नहीं पड़ता। तेरह और कानून को भूमि अधिग्रहण में शामिल कर लिया गया है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो भूमि अधिग्रहण बिल आया था ना, इसके विरोध में भी बहुत सारे ऐसे प्रदर्शन हुए हैं, ठीक है, ये चीज़ है। अब देखिए आगे बात करते हैं, हम अपने टॉपिक से थोड़ा नहीं भटकते हैं। तो देखिए क्या है ना कि सारे खनिज पदार्थ, जैसे कि देखिए जल संसाधन हो गए, वन्य जीव हो गए, वन हो गए, राजनीतिक सीमाओं के अंदर सारी भूमि और 12 समुद्री मील यानी कि 22.2 किलोमीटर। अब आपको यहाँ एक और डेटा पता चल गया कि 12 समुद्री मील इज इक्वल टू 22.2 किलोमीटर। और एग्जाम में पूछा जाता है कि 12 नॉटिकल मील में कितने किलोमीटर आते हैं, तो 22.2 किलोमीटर आते हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और महासागरीय क्षेत्र यानी कि भूभागीय समुद्र, इनमें पाए जाने वाले संसाधन राष्ट्र की संपदा है। राष्ट्र की संपदा क्या क्या हो गई? खनिज पदार्थ, जल संसाधन, वन्य एवं वन्य जीव जीवन है ना, राजनीतिक सीमाओं के अंदर सारी भूमि, ठीक है, बारह समुद्री मील यानी कि बाईस दशमलव दो किलोमीटर, ठीक है। अब देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन क्या होते हैं। देखिए कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं ना संसाधनों को नियंत्रित करती हैं। अब देखिए तट रेखा से 200 समुद्री मील की दूरी, अब मैं आपको बता दूं थोड़ा सा मैप के थ्रू, देखिए ये हमारे भारत का साउथ पोर्शन है, तटीय एरिया यहीं से शुरू हो जाता है। तो आप देख लीजिए यहाँ से जो है इधर वाटरी एरिया है, पूरा पूरा वाटरी एरिया है। तो आप ये समझ लीजिए कि इससे दूरी बना के यानी कि 200 समुद्री मील 200 समुद्री मील, अब देखिए यहाँ से जो है पोर्शन है ना, ये जो है ये क्या आते हैं, ये नियंत्रित करते हैं, कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ संसाधनों को नियंत्रित करती हैं, ठीक है। और तट रेखा से 200 समुद्री मील की दूरी का जो क्षेत्र है खुले महासागरीय संसाधन पे किसी देश का अधिकार नहीं है। अब हमारे भारत को ही देख लीजिए कि 200 समुद्री मील, ये ये तो सीमा रेखा हो गई भारत देश की, और इसके आगे 200 समुद्री मील की दूरी पर जो है संसाधन पर सिर्फ और सिर्फ भारत का अधिकार है। तो यही चीज़ बताई जा रही है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो है ये खुले महासागरीय संसाधनों पर ना किसी देश का अधिकार नहीं है। कहाँ तक? 200 समुद्री मील की दूरी तक, ठीक है। और इन संसाधनों को अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की सहमति के बिना उपयोग नहीं किया जा सकता। अब इस बॉक्स में इंपॉर्टेंट चीज़ दी हुई है, ये भी देख लेते हैं कि क्या आप जानते हैं कि भारत के पास अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र से दूर हिंद महासागर की तलहटी में मैग्नीज ग्रंथियों का खनन करने का अधिकार है और कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों की पहचान करें। अब देखिए जो जो चीज़ें खनन वगैरह का कार्य होता है ना, तो ये जो है आप जानते हैं कि साउथ पोर्शन में जो है भारत के, मैं बता दूँ आपको, साउथ पोर्शन में जो है हिंद महासागर है, तो यहाँ हिंद महासागर की तलहटी में पाए जाने वाले ना मैग्नीज ग्रंथियों के खनन का अधिकार भारत को प्राप्त है। अब बात कर लेते हैं विकास के स्तर के आधार पर, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे पहला है संभावी संसाधन। तो ये क्या होते हैं, देखिए ये वे संसाधन है ना जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं। क्या होते हैं, किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं, परंतु उनका उपयोग नहीं किया जा सकता। अब उदाहरण के लिए मैं आपको बता दूं कि भारत के पश्चिमी भाग, विशेषकर आप बात कर लीजिए राजस्थान और गुजरात में पवन और सौर ऊर्जा संसाधनों की अपार संभावना है, लेकिन इनका सही ढंग से विकास नहीं हुआ है। ये चीज़ है। देखिए ये संभावी संसाधन है, अपार संसाधन है, जाहिर सी बात है। आप देख लीजिए कि गुजरात में पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा क्यों, क्योंकि गुजरात और जो है ये बहुत संभावित संसाधन है यहाँ पे, ठीक है, अपार संभावना है यहाँ पे, ठीक, क्योंकि आप देख लीजिए कि जैसे ही आप पूरब से पश्चिम की ओर आते हैं तो आपका क्या होता है कि शुष्क क्षेत्र है, ठीक है, गर्मी बहुत होती है, रेयरेस्ट वर्षा होती है, तो वहाँ पे पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा के स्कोप बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और इसलिए यहाँ पे ना अपार संभावना है पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा की, लेकिन इसका सही ढंग से विकास हुआ नहीं है जितना होना चाहिए। संभाव्य संसाधन हमने देख लिया और दूसरा है विकसित संसाधन। ये क्या होता है ये भी देख लेते हैं। अब देखिए वे संसाधन ना जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है, यानी कि विकसित की जा चुकी है। अब देखिए संसाधनों का विकास जो है प्रौद्योगिकी और उनकी संभाव्यता के स्तर पर निर्भर करता है। अब जाहिर सी बात है, हमारे पास मान लीजिए कि जो है चट्टानों पर बहुत सारे खनिज खनिज उपलब्ध हैं, लेकिन हमारे पास अगर टेक्नोलॉजी नहीं होगी उसे निकालने की तो उसकी तो कोई संभावना बनती नहीं है। तो ये चीज़ हो जाती है ना कि संसाधन का विकास जो है डिपेंड करता है टेक्नोलॉजी और उसकी संभाव्यता पे कि कितनी संभावना है, यानी कि संसाधन भी जो है उस मात्रा में उपलब्ध होनी चाहिए और उसको यूज़ करने के लिए जो है टेक्नोलॉजी भी विकसित होनी चाहिए। ठीक है, अब जैसे देखिए बात कर लेते हैं भंडार की। भंडार क्या है? तो पर्यावरण में उपलब्ध वे पदार्थ ना जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं, परंतु उपयुक्त प्रौद्योगिकी के अभाव में उसकी पहुंच से बाहर है। अब आप देख लीजिए, हम आप बात कर ले थोड़ा सा हड़प्पा संस्कृति की, तो हड़प्पा स्थल के ना भूमि क्षेत्र के तो खुदाई में बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। अब लेकिन जो वाटरी एरिया में चले गए हैं तो वाटर के कुछ नीचे तक तो लेवल की खोज कर सकते हैं, लेकिन जो चीज़ें बहुत नीचे चली गई हैं तो ऐसी अभी टेक्नोलॉजी ही नहीं डेवलप हुई है। तो जो जो है समुद्री एरिया के नीचे दब गई हैं चीज़ें ना, उसका पता लगाना बहुत रेयरेस्ट है। ठीक है, अब देखिए क्या है ना, इसमें भंडार जो है वो शामिल है। उदाहरण के लिए देख लीजिए कि जल दो गैसों यानी कि किससे किससे बनी होती है, जल का फॉर्मूला क्या है, एच टू ओ, यानी कि हाइड्रोजन के दो अणु ऑक्सीजन के एक अणु, ये यौगिक है। तो हाइड्रोजन जो है ऊर्जा का मुख्य स्रोत बन सकता है, लेकिन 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 ये बात सुन लीजिए, इस उद्देश्य से ना इसका प्रयोग करने के लिए हमारे पास ऐसी उन्नत तकनीक का ज्ञान ही नहीं है। अब ज्ञान नहीं है तो धरी की धरी रह जाए, हम हाइड्रोजन का प्रयोग कर ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ है। दूसरा है भंडार देख लिया हमने, अब संचित कोष क्या है ये भी देख लीजिए। देखिए ये संसाधन भंडार का ही हिस्सा है, लेकिन संचित कोष थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करता है कि जिन्हें ना उपलब्ध तकनीकी के ज्ञान की सहायता से प्रयोग में लाया जा सकता है, यानी कि जो टेक्नोलॉजी इस समय उपलब्ध है उसके ज्ञान की वजह से इसे जो है उपयोग में लाया जा सकता है। लेकिन इसका उपयोग ना अभी आरंभ नहीं हुआ है, इनका उपयोग भविष्य में आवश्यकता की पूर्ति के लिए किया जा सकता है। अब जैसे देखिए पेट्रोल, पेट्रोल की बात कर लीजिए, पेट्रोल का विकल्प के रूप में सीएनजी लाया गया है, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। क्यों लाया गया है? क्योंकि पेट्रोल तो हमेशा रहना नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि विभिन्न प्रकार के समुद्री जीव जंतु या फिर जो उसमें जो है प्लैंकटॉन्स पाए जाते हैं, शैवाल पाई जाती हैं जलों में, तो वो बहुत नीचे दब गई और बहुत मतलब उच्च दबाव और उच्च ताप के कारण जो है वो फिर पेट्रोल में परिवर्तित हुई हैं। तो ये बहुत जल्दी तो बनेंगे नहीं, इस प्रोसीजर को लाखों करोड़ों वर्ष लग जाते हैं। तो हर चीज़ के ना विकल्प खोजने चाहिए कि ये समाप्त हो जाएगा तो इसकी जगह पे हम दूसरी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है ना, लेकिन इसका अभी जो संचित संसाधन है इनका वर्तमान समय में इनका उपयोग सीमित पैमाने पर ही हो रहा है। इस प्रकार देखिए बांधों में जल, वन आदि संचित कोष हैं जिनका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। ठीक है, अब बांधों में जो है जल और वन, ठीक है, इन ये जो है हमने संचित कोष जो है रख रखा है जिनका उपयोग भविष्य में किया जाना है।
तो चलिए यही समाप्त करती हूँ मैं अपना वीडियो का PART-1। पार्ट टू में हम देखेंगे संसाधनों का विकास, ठीक है। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और गाइस वीडियो को शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों में, ठीक है। और देखिए आज तो हमने देखा, हमने आज हमने बहुत सारी बेसिक चीज़ों के बारे में बात की, ठीक है, कि जो है हमने जो है क्या किया कि हमने जो चार्ट देखा उसको पूरा डिटेलिंग किया कि इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। अगले वीडियो में हम ना विकास के बारे में बात करेंगे। किसके विकास के बारे में? संसाधन के विकास में, कि किस प्रकार इसका जो है विकास किया जा सकता है और किस प्रकार संसाधनों का दोहन किया जा रहा है, ये सारी चीज़ों का हम स्टडी करेंगे। तो अगला जो है पार्ट है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, तो ज़रूर देखिए और फर्स्ट पार्ट को भी देखिए। और क्लास एट्थ की सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्लास एट्थ के संसाधन और विकास जरूर चैप्टर देखिए, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। मेरे कम, मेरे प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, ज़रूर आप देख लीजिए और मैं आई बटन में भी उसका लिंक दे दूंगी आपको। Thank you very much.